हेलो गुड मॉर्निंग क्लास आज हम करने वाले हैं एक essay importance of hard work यानी कि मेहनत करना क्यों ज़रूरी है? मेहनत का क्या महत्व है? देखिए, मेहनत हर किसी को करनी चाहिए और जिसकी जो ड्यूटी है उसको अच्छे से उसको फुलफ़िल करना चाहिए। कहने का मेरा मतलब है, जो आपके फादर हैं, वो ड्यूटी करके आते हैं किस लिए? ताकि वो आप घर में क्या ला सके? पैसे ला सके और आपको हर चीज़ प्रोवाइड करवा सके। तो इसीलिए बेटा आपकी क्या ड्यूटी बनती है? आपकी ड्यूटी बनती है कि आप अपनी स्टडी को ध्यान से करें, आप अपनी स्टडी में ध्यान लगाएँ और अच्छे अच्छे मार्क्स से पास हो जाएँ। उस, लेकिन ये कब होगा? ये तब होगा जब आप बहुत ही ज़्यादा मेहनत करेंगे। देखिए तो आज हम इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए every boy and girl is born with multiple talents यानी कि हर कोई लड़का और लड़की का जन्म किसके साथ होता है? मल्टीपल टैलेंट्स के साथ। अब इस बात को कहने का मतलब है कि हर बच्चे में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं। किसी बच्चे में कोई स्पेशल बात होती है तो किसी बच्चे में कोई स्पेशल बात होती है। देखिए, हो सकता है कि कोई बच्चा मैथ्स में बहुत ज़्यादा अच्छा हो और कोई दूसरा बच्चा है उसकी लर्निंग पावर ज़्यादा अच्छा अच्छी हो। तो हर एक बच्चे में डिफरेंट डिफरेंट बेटा टैलेंट्स होते हैं। But not everyone can achieve success in life. The only factor which lies between talent and success is hard working and planning. लेकिन क्या होता है कि हर कोई सक्सेस नहीं कर पाता अपनी लाइफ में, सफलता नहीं मिल पाती। मेहनत तो अधिकतर लोग करते हैं, लेकिन सफलता किन को मिलती है? The only factor which lies between talent and success is hard work and planning. Talent तो सब में होता है, लेकिन अपने मोटो को, यानी कि जो भी आपका एम है, आप उस तक कैसे पहुँच सकते हो? अगर आप हार्ड वर्क करो, आप मेहनत करो एंड प्लानिंग, और पहले से ही प्लानिंग भी करो कि आपको कौन सा काम किस तरीके से करना है, वही लाइफ में क्या कर सकते हैं, सक्सेस कर पा सकते हैं, वही बच्चे लाइफ में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। मीन्स अगर आप स्टडी की ही बात करें तो ऐसा होना चाहिए कि आपकी स्टडी भी जो है आपको उसका टाइम टेबल तैयार करना चाहिए कि कम से कम मुझे फोर आवर्स या फाइव आवर्स अपनी स्टडी को देने ही देने हैं। एक तो आपको उसका टाइम टेबल तैयार करना चाहिए। ऊपर से जब भी आप स्टडी करने बैठते हैं अटेंटिव होके बैठना चाहिए बेटा, अच्छे से आपको स्टडी करनी चाहिए, ध्यान लगाकर स्टडी करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए।
देखिए, जैसे क्लास में क्या होता है, सभी बच्चे तो देखो फर्स्ट आ नहीं जाते। फर्स्ट कौन बच्चा आता है क्लास में? वो बच्चा आता है जो पूरी मेहनत से पढ़ता है और पूरे साल पूरी मेहनत से पढ़ता है, जो शुरू से ही अपनी स्टडी में बहुत ध्यान देता है और जो हर चीज़ पे ध्यान देता है, जो अपनी राइटिंग पे भी फोकस करता है बेटा, जो अपनी रीडिंग पे भी फोकस करता है और जो हर चीज़ को अपना ध्यान से लेकर चलता है, साथ साथ जो चलता है क्लास के और अच्छे से चीज़ों को समझता है, वही बच्चा क्लास में फर्स्ट आता है, जो अपनी स्टडी को सीरियस लेता है, जो खूब मेहनत करता है और एग्ज़ाम डेज़ में तो और भी ज़्यादा मेहनत करता है, वही बच्चा फर्स्ट आता है। बाकी बच्चे फर्स्ट क्यों नहीं आ पाते? क्योंकि उन्होंने उसके जितनी मेहनत नहीं की होती। तो जो जितनी मेहनत करेगा बेटा, वो उतना ही लाइफ में क्या होता है, सक्सेस पाता है। इसलिए हमें हार्ड वर्क करना चाहिए बेटा। देखिए आगे वो क्या कह रहा है, आगे वो हमें बोल रहा है, when Sachin Tendulkar hits a six, Roger Federer wins a title और PV Sindhu earns a medal, we will never see the years of hard work, effort and sacrifices of these people to achieve that successful moment. अब सचिन तेंदुलकर इतना फेमस प्लेयर है, कितना फेमस हो गया, फेमस पर्सनैलिटी है। पीवी सिंधु है, इसी तरीके से वो भी फेमस पर्सनैलिटी है बेटा। लेकिन ये फेमस कैसे हुए, इन्हें सब इतने अच्छे से कैसे जानते हैं? लेकिन सबको ये तो है कि ये बड़े फेमस हैं, लेकिन क्या कभी किसी ने देखा कि उन्होंने कितने सालों तक कितना ज़्यादा हार्ड वर्क किया होगा, उन्होंने कितने एफर्ट्स लगाए होंगे इस चीज़ के लिए। जैसे कि सचिन तेंदुलकर को क्रिकेट खेलना पसंद था, जैसे आपको भी कोई गेम खेलना पसंद है या आपको भी कोई काम जो सबसे अच्छा लगता है, जैसे सचिन तेंदुलकर को क्रिकेट खेलना सबसे अच्छा लगता था, तो उन्होंने क्या किया, अपने उसी चीज़ पर बहुत ज़्यादा मेहनत की, हार्ड वर्क किया और आज वो क्या है, एक फेमस पर्सनैलिटी है, उनको सब जानते हैं। लेकिन किसी ने सोचा कि उन्होंने इधर तक आने में, इतने फेमस होने के लिए उन्होंने कितना स्ट्रगल किया होगा, कितना हार्ड वर्क किया होगा बेटा, ये किसी ने नहीं सोचा, तभी तो वो इतने सक्सेसफुल हुए। कहने का मीन्स है कि अगर हमें कुछ भी लाइफ में अचीव करना है तो हमें खूब मेहनत करनी चाहिए। आगे देखिए बेटा, आगे वो क्या कह रहा है, आगे वो हमें बोल रहा है, life is always full of challenges. Life हमेशा चैलेंजेस से भरी होती है, ऐसा नहीं है कि आपको हमेशा इजी चीज़ें ही होंगी।
बच्चा वही कामयाब है जो चैलेंजेस को स्वीकार करे, मान ले जैसे कोई भी चीज़ है, अगर आपको एक बार करने पे समझ नहीं आई तो आप उसकी दोबारा प्रैक्टिस कीजिए। कोई नहीं, वो दोबारा गलत हो गया तो कोई बात नहीं, उसे आप तीसरी बार कीजिए, फिर गलत हो गया तो कोई बात नहीं, आप उसको तब तक करते रहिए जब तक कि वो आपको समझ में नहीं आ जाती बेटा। अगर आप उसकी बार बार प्रैक्टिस करोगे तो ऐसी तो कोई चीज़ है ही नहीं जो हमें समझ नहीं आएगी। बात होती है मेहनत करने की, हमें हार्ड वर्क करना चाहिए बेटा। आगे देखिए, आगे वो क्या कह रहा है। Hard work is a quality which is also a part of your habit and is something we have to develop. अब इसमें वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि हार्ड वर्क को तो आप अपनी हैबिट में ही शामिल कर लो, मेहनत को तो ऐसे सोच लो जैसे ये तो एक तरीके की आदत है जिससे आप क्या कर सकते हो, डेवलप हो सकते हो, आप लाइफ में कुछ अचीव कर सकते हो बेटा। आगे देखिए बेटा, आगे देखिए वो कह रहा है ओवर टाइम, वही चीज़ वो कह रहा है ओवर टाइम तक हमें क्या करना चाहिए, हार्ड वर्क करना चाहिए बेटा। आगे देखिए, one of the secret formulas to this is planning. हर काम को करने के लिए ना प्लानिंग की बहुत ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि अब आप देखिए कुछ भी करने बैठे हैं तो आप सोचिए मैं इसे कैसे करूँगा। मान लीजिए आपको फाइव क्वेश्चंस लर्न करने हैं तो आप प्लानिंग बनाइए। अगर आप उसे कर सकते हो फाइव के फाइव को तो ठीक है, या फिर पहले प्लानिंग बनाइए कि आज तो मुझे थ्री क्वेश्चंस उसमें से लर्न कर ही कर लेने हैं और जो बाकी के नेक्स्ट बचेंगे वो मैं अगले दिन पक्का ही लर्न करूँगा। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी काम को करने की पहले प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। आगे देखिए, student should always plan their next day and set targets on various activities. Student को क्या करना चाहिए, नेक्स्ट डे के लिए पहले से ही प्लान करके रखना चाहिए कि अगले दिन मैं क्या-क्या करूँगा और क्या-क्या एक्टिविटीज़ करूँगा अलग-अलग तरीके की। इस तरीके से आपको नेक्स्ट डे का भी फिक्स प्लान करना चाहिए। जैसे कि आपको अगर स्टूडेंट्स की बात करें, स्टडी तो आपको करनी ही चाहिए कि अगले दिन मैं ये ये चीज़ें करूँगा, और साथ में आपको थोड़ा सा ये भी प्लान कर लेना चाहिए कि कल मैं मम्मी की किन किन कामों में मदद कर सकता हूँ। घर के काम में भी आपको हेल्प करनी चाहिए स्टडी के अलावा बेटा। आगे देखिए, they have to cover the very next day including study time and homework, detail diary writing on your plan with also help. देखिए, ये आपको स्कूल में भी बहुत बार का कहा जाता है कि आप अपनी एक डायरी बनाइए, उसमें आप डेली डेट डालिए, डे डालिए और आप ये लिखिए नेक्स्ट नेक्स्ट डे का आप प्लान बनाकर उसमें लिखिए ताकि आपको याद रहे कि इससे इस टाइम के बीच में मैं खेलने जाऊंगा, क्योंकि खेलना भी बहुत ज़रूरी है। उससे आपका फिज़िक्स बड़ा अच्छा रहता है, शरीर अच्छा रहता है बेटा। आपको ये देखना चाहिए ये मेरा खेलने का टाइम है, ये मेरा स्टडी टाइम है और इस टाइम में मैं अपने मम्मी पापा की हेल्प कर सकता हूँ। इस तरीके से आपको प्लान, हर दिन का प्लान अपनी डायरी में पहले से ही नोट करके रखना चाहिए, जिससे क्या होगा, आपको अचीवमेंट दिखाई देगी अपनी हर चीज़ में। आपको वो हैबिट होनी चाहिए, आपको अपनी एक डायरी बनानी चाहिए नेक्स्ट डे की प्लानिंग के लिए बेटा। आगे देखिए, practice Practicing the over a period of time will make it a habit and part of your life, and we will find the magic of success unveiling around us. आप ऐसा करके तो देखिए, आप हर चीज़ का प्लान बनाइए, स्टडी पे फोकस कीजिए, आप हर चीज़ का प्लान बनाइए कि किस चीज़ को किस टाइम तक करना चाहिए। जैसे आप प्लान बनाइए कि मैं ज़्यादा देर तक सोऊंगा नहीं, मॉर्निंग में हमें ज़्यादा लेट तक नहीं सोना चाहिए बेटा, वो बैड हैबिट होती है, गंदी बात होती है। हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए। उसका क्या फ़ायदा होगा, आपका माइंड ऑटोमेटिक ही एक्टिव रहेगा बेटा, फ्रेश रहेगा आपका माइंड। और जब आपका माइंड ही फ्रेश रहेगा तब आपका हर काम करने में मन लगेगा, क्योंकि आप पूरे दिन एक्टिव रहोगे, आपको आलस ही नहीं आएगा। और स्टडी के टाइम पे आपको अच्छे से स्टडी करनी चाहिए। जैसे सिक्स क्वेश्चन है तो आप सोच लीजिए कि आज तो मैं इसमें से थ्री क्वेश्चंस लर्न करूँगा ही करूँगा। अगर थ्री भी नहीं होते तो आप एक एक क्वेश्चन लर्न कीजिए, एक ही क्वेश्चन अच्छे से लर्न कीजिए और उसे ही फाइव टाइम्स नोटबुक पे लिख कर देखिए। इस तरीके से क्या होगा बेटा, आपको अच्छे से आपका ज़्यादा सारा जो सिलेबस है वो अच्छे से लर्न हो जाएगा, आप अचीव कर पाएंगे कुछ। अपनी स्टडी पे आप अच्छे से फोकस करो और आपको एक्सरसाइजेस पे भी आप फोकस करो। आपको खेलना भी ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप सारा टाइम स्टडी ही करते रहो, आपको खेलने का भी आपका टाइम होना चाहिए, पढ़ने का भी आपका टाइम होना चाहिए। हर चीज़ का अपना एक टाइम होता है, हमेशा देखना चाहिए। अगर आप खेल रहे हो तो खूब मन लगा के खेलो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो आपका खेलने का ही टाइम है, खूब मन लगा के खेलो। लेकिन उसी तरीके से अगर आपका स्टडी टाइम है तब भी आप मन लगा के पढ़ाई कीजिए बेटा, जिससे क्या होगा, आपको सब चीज़ें अच्छी अच्छी समझ में आएंगी। अगर आप फ्रेश माइंड बैठेंगे तो, एक्टिव होके बैठते हैं बेटा।
अब आपको करना क्या है बेटा? आपको यही हार्ड वर्क का ऐसे आपको अपनी नोटबुक में लिखना है और लर्न भी करना है। चाहे आप इसका वन वन पैराग्राफ लर्न कीजिएगा, आप इसको अच्छे से लर्न भी कीजिएगा और राइट भी कीजिएगा। और अब आपको क्या सीख मिलती है इससे कि आप आज से और ज़्यादा मेहनत करेंगे। मुझे पता है आप मेहनत तो कर ही रहे हो क्योंकि आप सब बहुत अच्छे बच्चे हो, लेकिन आप और भी ज़्यादा मेहनत करोगे बेटा। हम और अच्छे से मन लगाकर पढ़ाई करेंगे और घर के काम में भी मम्मा की मदद करनी है। Thank you. Have a nice day.